परिच्छा को ले करके ये क्लियर हो गया है कि सरकार जो है डबल बिंज जाएगी 29 मार्च 2019 का सिंगल बेंज का आदेश डेश्टिस राजे सिंग चोहान जी के तरफ से जो आदेश जारी किया गया था उसमें जो 7 जनुरी का सासना देशा उसको रद्द कर दिया गया था 60-65 कटाफ को रद्द करते हुए 40-45 कटाफ पर पिछली सिचक भरती के अधार पर तीन महीने के अंदर सिचक भरती को संपन करने का सरकार को आदेश दिया था लेकिन अभी तक कोई निर्देश वहाँ से आया नहीं था सरकार के तरफ से अब सरकार के मनशा सरकार ने अपनी मनशा बिल्कुल पूरी तरीके से साफ कर दी है कि वह 40-45 के कटाफ के फेवर में नहीं है और 40-45 कटाफ पर सिच्छक भरती को संपन नहीं करेगी इसलिए इस आदेश के खिलाब जो है सरकार डबल बेंच में अपिल दायर करने जा रही है जैसा कि बेसिक सिच्छा विवाद के अपर मुखे सची उप्रभात कुमार जहां जी के द्वारा बताया गया है यहाँ पर सिच्छा मित्रों के वकीलों ने भी अपनी कमर कस लिए उन्होंने पहले ही केवेड जो है दाखिल कर दी है अब डबल बेंच में दोनों पच्छों की सुनवाई होगी दोनों पच्छों को सुनने के पस्चाज जो है जैस सब यहाँ पर नेड़े देंगे और प्रिवेस रीडियो में हमने भी पहले ही बता दिया था कि सिच्छक भरती उन्हत्ता जैस सिच्छक भरती पर इच्छा जो है सुप्रीम कोट के दरवाजे पर दस्तक देगी क्योंकि डबल बेंस से जो नेड़े आएगा किसी एक फेवर में आएगा किसी एक परटी के फेवर में आएगा तो सेकेंड परटी अव्यसली जो है सुप्रीम कोट के दरवाजे पर जाएगी सुप्रिम कूट का जो नीड़े होगा वही अंतिम नीड़े होगा उसी अंतिम नीड़े को फालो करते हुए यह सिच्छक भरती सरकार के दोरह संपन की जाएगी अब क्या नीड़े होगा क्या नहीं नीड़े होगा ये तो वक्त बताएगा यहाँ पर हम बता दे कि सिचक भरती जो 60-65 कटाफ और 40-45 कटाफ के बीच में उलच कर रह गई है लेकिन सबसे बड़ी समस्या उन्च आत्रों के साथ है जिनोंने ये सोचा था कि बहुत जल्द भरती संपन होगी उनतर जाई युवाओं को नौकरी बहुत जल्द मिलने वाली थी लेकिन अब भरती जो है थोड़ी से डिले होने के कागार पर है यहाँ पर एक चीज़े और है कि यह PNP के दोरा रिजल्ट और उत्तर कुंजी क्यों नहीं जारी किया जा रहा है तो वो 1 mark से यहां पर pass होने के लिए अटक जाएंगे, कुछ candidate ऐसे होंगे जो 96 marks पाएंगे तो वो हाँ पर 1 mark से या 95 पाते हैं तो 1 या 2 mark से यहां पास होने के लिए अटक जाएंगे, यहां पर साथ में उत्तर कुंजी भी जारी की जाएगे, इनके प्रशनों को लेकर विब दायर की गई थी, तो यहां पर भी अनुतर जैसे इच्छक भरती परिच्छा को लेकर के, इनके प्रशनों को लेकर के, इनके उत्तर को लेकर के, हाई कोट में अपील दायर की जाएगी, बहुत सारे कैंडिड जो है, PNP के खिलाब जो है, इन प्रशनों को लेकर के हाई को जारी नहीं किया जारा सरकार उसे जारी करने का आदेश भी नहीं कर रही है। क्या होगा कैसे होगा क्योंकि डिले होना है क्योंकि डबल मींच में कमसे कम वन मंठ मेटर चलेगा ही चलेगा। झाल झाल